Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे, ठीक ठाक होंगे और अपना अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। और आप सभी को हरे कृष्णा, राधे राधे। तो आज है गोपाल जी की, बिहारी जी की छठी। तो गोपाल जी की छठी की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। तो ये है सुबह का समय, पूजा मैंने कर लिया है और गोपाल जी को स्नान भी करा दिया है। और आज गोपाल जी ने, दोनों गोपाल जी ने धोती और कुर्ता धारण करा है। तो वैसे मैंने इनको ड्रेस पहनानी थी, कल मैंने इनके लिए ड्रेस कटिंग करी और मैंने सोचा कि गोपाल जी के लिए एक अच्छी सी डिज़ाइन की ड्रेस मैं बनाऊंगी और वो इनको धारण करवाऊंगी। तो मैंने कटिंग तो कर ली थी लेकिन पर वो मैं सिल नहीं पाई या गोपाल जी ने सिलवाई नहीं, क्योंकि इन्होंने आज ग्वाला रूप धारण करना था। तो इन्होंने मेरे से धोती कुर्ता ही सिलवाया अपना। तो धोती तो बिना सिले ही मैं गोपाल जी को बांधती हूँ, जो ऊपर की ये जो कुर्ता होता है वो मैं सिल देती हूँ। और आज के दिन गोपाल जी को कढ़ी चावल का भोग लगता है, तो मैं भी अभी बनाऊंगी कढ़ी और चावल और फिर लगाऊंगी गोपाल जी को भोग। तो अभी तो सुबह का समय है, तो दोपहर के समय मैं बनाऊंगी कढ़ी चावल। तो छठी वैसे ज़्यादातर कई लोग शाम को मनाते हैं, कई लोग सुबह भी मनाते हैं। तो सबकी अपनी अपनी श्रद्धा है, जब भी वो गोपाल जी की छठी मनाना चाहें, चाहे सुबह चाहे शाम को, तो कभी भी छठी मना सकते हैं हम। और जिन्होंने छः तारीख की जन्माष्टमी मनाई है वो आज के दिन यानी ग्यारह तारीख को छठी मनाएंगे, और जिन्होंने सात तारीख की जन्माष्टमी मनाई है वो बारह तारीख को छठी मनाएंगे। और आज के दिन भी गोपाल जी के आगे खिलौने रखे जाते हैं, तो मैं गोपाल जी के लिए अभी खिलौने भी निकालूंगी। और ये देखिए पौधे पे एक छोटा सा गुलाब का फूल निकला था, तो मैं ये तोड़ के ले आई। तो हस्बैंड अभी बाहर गए हैं किसी काम से, तो मैं फूल भी मैंने अभी नहीं मंगवाए, तो मम्मी के घर से देखूंगी अगर मिल जाएंगे गुलाब के फूल तो मैं वो मंगवाऊंगी। और अब लगा दिया जाए गोपाल जी को ड्राई फ्रूट और जल का भोग। तो सबसे पहले मैं इनको यही भोग लगाती हूँ, ड्राई फ्रूट का और जल का। और अब लगा दिया जाए गोपाल जी को इत्र। तो ये चंदन का इत्र है, ये मैंने दिल्ली से मंगवाया था मम्मी से अपनी। तो जब भी हम गोपाल जी के लिए न्यू इत्र लेके आते हैं तो वो हमें अपनी स्किन पे लगा के देख लेना चाहिए, क्योंकि एक बारी मैं इत्र लाई थी तो मेरी बेटी ने अपने हाथ पे लगा के देखा तो उसे जलन हुई थी, और वो ही इत्र वाला हाथ उसके फेस पे टच हो गया था तो उसके काफ़ी जलन हो रही थी। तो इसलिए जब भी हम गोपाल जी के लिए इत्र लाएं तो अपने स्किन पे ज़रूर लगा के देखें। अगर वो जलन कर रहा है तो वो हम गोपाल जी के कपड़ों पे लगा सकते हैं, ड्रेसों पे, पर लेकिन स्किन पे नहीं लगाना चाहिए। तो ये जो चंदन का इत्र है ये अच्छा है, क्योंकि ये मैं गोपाल जी को अपने हाथों से ही लगाती हूँ तो इससे जलन नहीं होती। तो जैसे कि छठी वाले दिन गोपाल जी के आगे खिलौने भी रखे जाते हैं, तो मैंने खिलौने भी रख दिए हैं और इनको इनकी गायें भी दे दी हैं। तो जब तक ये इससे खेलते हैं तो मैं आपको मिलती हूँ दोपहर के समय।
तो अब दोपहर का समय हो गया है तो मैंने कद्दू की सब्ज़ी बनाई है। तो ये बिना लहसुन प्याज की बनाई है मैंने और आज तो इसमें मैंने टमाटर भी नहीं डाला। और चावल भी बन गए हैं। तो आप इस कढ़ाई को इग्नोर करें क्योंकि ये जो कढ़ाई है, इस अगर कोई चीज़ मुझे फ्राई करनी होती है तो मैं इसी कढ़ाई में फ्राई करती हूँ। जैसे कि अगर भटूरे तलने हो या पूड़ी तलनी हो या फिर पकौड़े तलने हो तो इसी कढ़ाई में तले जाते हैं। तो कढ़ी भी बन गई है और अब लगा दिया जाए गोपाल जी को भोग। तो दोपहर का समय हो गया है तो काफ़ी थक भी गए होंगे हमारे गोपाल जी, सुबह से बैठे हैं और अब इनको मैं भोग लगा दूंगी। तो मैं क्या करती हूँ, मैं गोपाल जी के लिए जितनी भी चीज़ का भोग लगाती हूँ उन सभी में तुलसी पत्र ज़रूर डालती हूँ। और ये जो तुलसी मंजरी मैंने सुबह गोपाल जी को दी थी ये मैं साइड में रख देती हूँ और इनकी बांसुरी भी, और जब गोपाल जी भोग लगा लेंगे फिर इनको मैं बांसुरी इनकी वापस से दे दूँगी। और अपने हाथों से गोपाल जी को भोग ज़रूर ऑफ़र करना चाहिए। तो वैसे तो हमारे गोपाल जी दृष्टि भोग ही लगाते हैं, पर अपने मन के भाव होते हैं हमारे कि हम अपने गोपाल जी को अपने हाथों से खिलाएं। तो बस गोपाल जी को मैंने भोग लगा दिया और ये जो भोग की थाली है अब थोड़ी देर गोपाल जी के आगे ही रखी रहेगी और उसके बाद मैं फिर ये भोग उठा लूँगी। और वैसे हमारे यहाँ पर छठी नहीं मनाई जाती जैसे कि गोपाल जी की मनाई जाती है। तो हमारे यहाँ पर क्या होता है कि जब किसी बच्चे का जन्म होता है तो पाँचवें दिन जो भी रीति रिवाज होते हैं वो पाँचवें दिन किए जाते हैं। तो सबके अपने अपने रीति रिवाज हैं। तो तो गोपाल जी की तो छठी ही मनाई जाती है, तो हम भी गोपाल जी की छठी ही मनाएंगे। तो बस अब गोपाल जी को मैंने भोग लगा दिया और ये थोड़ी देर थाली अब इधर ही रखी रहेगी। और बस अब गोपाल जी ने भोग लगा लिया है। तो यहीं तक थी आज की ये वीडियो। तो छोटी सी वीडियो मैंने शूट करी है आज आपके लिए। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए मेरे चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव ज़रूर दीजिए। हरे कृष्णा, राधे राधे।